लो गाईज, वैलकम टू माई निव व्लोक, तो दोस्तो सबसे पहले सोरी, क्योंकि काफी दिनों के बाद मैं व्लोकिंग शुरू कर रहा हूँ, बीच में कुछ महिनों के लिए मैंने व्लोकिंग बिलकुल ही नहीं की, लेकिन फाइनले नए साल के मौके पर मैंने तो दोस्तो आज काफी दिनों के बाद मैं व्लोगिंग शुरू कर रहा हूं तो ये मेरा नई साल का पहला व्लोग है तो आज का जो ये व्लोग है मैं अपने गाउं से ही करने वाला हूं तो सबसे पहले आज मैं अपने गाउं का इस व्लोग में नजारा दिखाने वाला हूं अपने गाउं को, अपने गाउं की सुन्दरता को दिखाने वाला हूं और मेरा गाउं कैसा है, ये भी दिखाने वाला हूं और साथ ही साथ आज हम खेत में भी जाएंगे तो मैं अपने खेत का नजारा भी दिखाने वाला हूं तो दोस्तो ये है माई सर्मा मेरी क्यूट सी भान जी तो हम दोनों आज हम जाएंगे खेत में और खेत का नजारा भी आपको दिखाएंगे सबसे पहले मैं आपको अपने गाउं का भी नजारा दिखा दूँगा सिनमेटिक वीडियो वो भी मेरे गाउं के सबस्ते है जाएंगे सकते हैं तो अपने मेरे गाउन की cinematic video आपने देख लिए है, तो अब हम जाएंगे खेत में, तो सबसे पहले आपको दिखा दो, तो माई याँ भी खेल रही है, गेम, जो कि अभी मेरे साथ जाएगी खेत में, तो माई खेत में जाने के लिए तियार है, तो अब हम जाने वाले हैं, तो वहां का आपको सुन्दर नजारा दिखाने वाले है तो आए चलते हैं अब खेत में तो फाइनली दोस्तों हम अपने खेत में आच चुके हैं और है बात करें तो दोस्तों महाई मेरे साथ आई नहीं क्योंकि मम्मे ने बोला उसकी तबेत खराब है तो इस करके मैं महाई को साथ लाया नहीं क्योंकि हवाई चल रहे है ठंडी-ठंडी हवा है लेकिन मैं उसको साथ लाया नहीं दोस्तों अभी फिलाल टाइम मैं खेत में आ चुका हूँ तो सबसे पहले मैं अपने खेत की एक सिनमाटिक वीडियो आपको दिखा देता हूँ उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ हुआ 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 है अच्छा फिल करने लग जाता है तो अभी मैं आपको दिखा दू मेरे पीछे की तरफ ये तो हमारे ग्यों है एक किले के अंदर हमने ग्यों बो रखे हैं और वही बात करें तो जो मेरे पीछे की तरफ है और यह जो ही साइड वाला खेता है इन में सरसंबो रखे है तो दोस्तो धाई किले में हमने ग्यों और सरसंबो रखे है तो अभी मैं फिलाल टाइम खेत में आ चुका हूँ और यहां बहुत ही सांती है यार बहुत ज़्यादा सांती है और बहुत अच्छा फिल हो रहा है क्योंकि आज ना धूप बहुत अच्छी तरह निकली हुई है एक तो चमचमाती धूप भी निकल रही है और वही बात करें तो सुबह बहुत ठंड थी यार मैंने कोट भी डाला हुआ था यानि कि मैं कहूं तो बहुत सर्दी हो रखी थी सुबह लेकिन अभी इतनी किलियर ध यह वह समी एक स्वेट श्रात जेसी पर देख़ें और बहुत ही अच्छा फील हो रहा है और खेत में भार्तने के बाद ना और बी अच्छा फील हो रहा है यानि कि मैं एक लिखा हुआ और चाहिए क्वलम भी फोकस करना चाहिए के यह टाइम पर मैं एक काम करूँ गाँ ना तो बहुत ही अच्छा होगा लेकिन मैं दो-दो काम के पीछे बागऊंगा ना तो यार दोस्तों एक भी काम नहीं हो पाएगा मेरे से एक भी तो मैं फिलाल टाइम मेरा पूरा फोकस अपनी व्लोगिंग पर है दोस्तों हम अपने खेत बी वीव आपको दिखात सुकी हैं और वही मैं उमीद करता हूँ आपको मेरा ये vlog भी बहुत ही पसंद आएगा और आप इस vlog को बहुत साए प्यार देंगे तो दोस्तो नया साल है नए साल के उपर मैं आपको और आपके परिवार को नए साल की मुबारख बात देता हूँ और ये साल आपके लिए और आपके परिवार के लिए धेर सारी खुशिया भी लाए ये मैं भगवान से कामना करता हूँ तो दोस्तो अब जो नए साल आया है मैं भी नए साल पर अब एक के बाद एक व्लोग करने वाला हूं तो दोस्तों क्योंकि पिछले काफी दिनों से मैं व्लोग नहीं कर पा रहा था तो अब फाइनली मैंने नई साल पर व्लोगिंग शुरू कर दी है और वहीं बात करें तो अब एक के बाद एक बैतर व्लोग आपको देखने को मिलने वाले हैं और दोस्तों यह अपने भाई का चैनल है यार प्लीज इसे बहुत ज्यादा सब्सक्राइब करो यार क्योंकि अ सब्सक्राइब आप लोगों को भी बीडियो को भी शेयर करें चैनल के इसे के एक सब्सक्राइब करो तो यार बहाई आप लोग अगर अपना तिहार दिखार तो मैं यूटूब से एक से बहतर एक व्लोग लाने वाला हूं भाई आपके लिए और अच्छे अच्छे व्लोगिंग करूंगा दूर दूर जाके भी व्लोगिंग करने के लिए त्यार हूं तो भाई बैस आप लोग अपना प्यार दिखाएं और इस चैनल को करें सबसे पहले और हमारी इस वीडियो को भी शेयर करें और लाइक करें जितनी होसके और आपको भी कोई अच्छी से जगया का नाम पता होता आप मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट करके बता सकते हैं तो मैं उस जगया का भी व्लोग करने के लिए भी त्यार हूं तो दोस तो मिलते हैं आगले व्लोग में टेक कियर बाई बाई